तेरी शादी हो चुकी है उनको क्या देख रहा है वाइफ ने ये पोस्टर दिया है बोल रही है सेम ऐसी साधी लेक्या पुरा जम्मू घूम लिया कही साधी नहीं मिल रही है और जहां मिल रही है न इतनी महेंगी है मैं क्या बोलू तु भी वह यार बगल में फोड़ा शहर में दोरा वही वही मैं एक काम कर तेरे को यहां चाहिए यहां थो किना के यहां एक जगा सारा काम हो गया है सची हम और टेरे स्वड़ी हो जड़ीड उपका पका चला चलो चलो헋 तो मुझे कंदर ले आए और यहीं तो है वह सब कुछ जो तुझे शहां यहां तेरी मंजी लबो सामने देख राश्टे सिल्क इंडिया हां यही है वह मंजिल जहां पर तुझे चीजें चाहिए थी वह सारी यहां पर प्रेमिल जाएकी ना फोटो में संतलमिकonders कि असलेशा हना में दिका रूट और फोटो धिखा है यह एक जाएगाया जोए टेड़े मिल जाएक एल के बिजट मेंनी ब्लेगी उसको थोड़ा बता कर देना साधी के बारे में इसको असलब में जो है ना एक करद बैटके भीविंग करता है पूरा रिदिंग का लिदे। इस वाली दिखाता है यह देखिए एक वो लगाए रखे भी हमने बिल्कुल बेस्ट चीज है यह वह वाली है वह विधित यह सब लीडिंग विविंग होती है तुछ इसको बनाने में सिब टू मंट्स लग जाता है दो महीने इस साड़ी को बनाने में पूरी मेहनत लगती है तब ही तो इतनी खिलके इतनी खुशूरत बनके आती है यह पूरा ओलवर बोड़ी ब्लाउस पीस आएगा अच्छा यानि इसी के बीच में ब्लाउस का पीस भी आ जाता है सब कुछ आ जाता है तिलंगाना पैटर्न में आता है यह सब फैब्रिक बिल्कुल यूनिक चीज होता है इसका यह देखिए इसको पहलने में बहुत खुशूरत लगता यह यह लीडिंग यूबिंग है जो यह यूनिक चीज़ होता है यह दुख इसमें जाल बनाई तर यह विजाइन इसका फैब्रिक बहुत ही सॉप्ट होता और जैसे मैं देखा मैंने का साघी बंद आ नहीं सिंपल ही होगी जैसे खोलो और खुबसूरती सामने निकल के आती है ये देखो डिजाइन एक से बढ़कर एक और फैबरिक अगर आएंगे खुद टच करके देखेंगे तो मानेंगी हाँ यार बात तो है कुछ महीनों की महनत रहती है जिसमेंसे आयास भाई ने भी बताया की दो दो एक एक ।डेडर महीना लगजाता है जो काम करने वाले कारिकर है उन्हें ये साडी बनाने में, डिजाइन करने में और ये पूरी एक एक चीज जो है वो बारीकी से बनाए जाते ये तब जाकर इस तरह की खुश्रई साडी बनके आती है आप तक बिर्जेश को साड़ी चाहिए थी उसाड़ी का तो सारे इंतजाम हो गया लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जिनको कश्मीरी फैबरी की बात की जा तो बहुत चाहते हैं कि यह फैबरिक हमें मिले यह पूरान का स्टॉल जो है यह लगाया गया है क्या क्या है कि कुण कुण से अर्टिकल के झाएगे हमारी पास है बैक पश्राक है यह और विपनी कछ्मीरी है तो हमारे तो गश्चाहि़ में कोर्दा मैं अर दावर लुपत cardboard कोड़म कॉण हरी चाहिए सब्सक्राइब कर दोसरा है हमारे पास जिसको फैरन का दूसरा प्रेटरन है यह वाला कुट वोलन में ना हां जी हां कोट है हां जी सब्सक्राइब कोट है सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दोट है जाता है यह फीमेल का है और इसमें हमारे पास जैन्ट का भी है और हाफ वह भी दिखा लेगी सिर्फ फीमेल के लिए यहां पर रखा गया है जो में लोग आना चाहते हैं हमारी चिनको चाहिए तो यह देखिए बाइसाब आदिल बाए उनके लिए यह दिखाए ओवाह यह मेल का हैं यह वाला के मेल तो दिख रहा भी तो यह पहनेंगे तो और खुब्सूरती जो है निकर के सामनी आएगी सिर्फ महिलाओं के लिए नहीं बल्कि पुर्शों के लिए भी इनके पास सारी चीजा रखी गई और दूसरा भी है हमारे पास यह यह वाला भी कोट है हमारे पास और में यह पाश्मिना का है यह ब्लैक एंड वाइट कलर में और यहां देखो कितना अच्छा जो यहां इसका फ्रेंट में नहीं बैक में पूरे तरीके से काम किया गया है जो लाइट पेट होता है विंटर में पूरा सुशन रह तक गरम कर अच्छा फुल इंटर में यूज़ कर जी आप अच्छा यहां इसमें जाए यहां फूल ठंड के लिए होता है यह सिंगल है डॉल मिल जाता है डॉल मिल जाएगा इसमें डॉल ब्लोट का भी है यह ब्लॉक में इसमें दोनों साइड उज़ करेंगे इसको इधर भी उसको इसको बिछा सकते हैं उपर ले सकते हैं यहां जी यहां देखो कहा कहां से है बिछाना चाहें या उपर लेना चाहें वो भी है और उल्टा सीधा जैसा माझी के इसको उल्टी साइड है नहीं सारी सीधी साइड है अब देखिए समया कुई लेकर आये हैं जैपनी हमने लाइट भी रहेंगा गरम पूरा रहेगा इसको लाइट ब्लैंकर बना जाए ब्लैंकर बना से इसको लाइट वास आपको ब्लॉक में इसमें और जाएट ब्लैंकर होता है इसमें कोई केंपल यह यूज करते हैं हम दो ने सब्सक्राइब होती है वेश्टेबल कदर स्कोल से अब फुरी ठप्याली पेंटिंग ब्लॉक में इस पूर में जैपने पूरा जैप्र का बाग प्रेंट है बार्ड मेर का जो डिजैन इसमें ने बार मेरे जैन दिया पूरा रांड सरकल डिजैन यह कलर फुल बैट शीट होगे पूरी और मैक्समिल यह चाहते हैं कि कलर फुल जो है वो चीज़ा रहें अपने रूम में पॉजिटिविटी आती है तो यह पॉजिटिविटी के लिए बहुत ही अच्छी यहां इसे कहते हैं और और क्या बोलते हैं देशी वाशा में रजाटी अरजाटी इसे बोलते हैं आराम से सिंगल बैड़ेड यह डैबल बैड़ेड आपको चाहिए और बहुत लाइट वेट नहीं है आजकल हम क्यूंकि हम पने घरों में लेते हैं तो इतना बहार उठाना सकते हैं आराम से यह सबसे बढ़ी है क्योंकि ट्रैवलिंग में यह चाहिए होती है ब्लैंकेड अगर आप देखे तो ब्लैंकेड से भी कम वेड इसका लग रहा है मुझे ना और यह असानी से अगर आप बैग आपको छोटा बैग भी है तो उसमें भी आप इसको मोल्ड क सकते हैं असानी से ट्रैवलिंग में अपने साथ इसको ले जा सकते हैं तो हमारे साथ इस वगत अब्दुल बनारसी है बनारस के रहने वाले है और यह इनका स्टॉल है बहुत कुपसूरत अंदर यह आइटम जो है वो लगाई गई है और जितने भी पर्स अगर देखा जा बनाते हैं तो बोलता है ऐसाथ फैंडल बैक्स होते हैं अंदर बीजाइन अगे बड़े खुपसूरत है यह तो अट्रैक्टिव देखा इसको वीड़े बहुत ही रेयर लिजाइन होती है घर में जो डालते हैं आप लो इसके लिए एक रनर हमने बनाया है बहुत एक उस्तुरत आएगा सर्य यह इसमें सिंगल रनर आता है इसके साथ हम लोग 6 मेड डालते हैं यह वरा अच्छा यह डाइनिंग सैट के लिए पूरा प्रॉप यह बैडशीट जो है वह भी इनके पास वह आपको अवेलेबल मिल जाएगी बैडशीट भी आपको दिखा देंगे उससे से आप नजा लगा सकते हैं कि इनके पास कितनी खुबसूरत और बढ़िया कलेक्शन जो है पूरा सैट है इनके पास बैडशीट में कहा रहता है आपक से यह हैं अधे फूल चादर है जेड़े कि छाहिए तो वह बनके पास कि यहां पर यह देखिए और आपको यह थाखिये चाहिए चोटा अगर कूशन है आपके लिए तो ये कूशन के लिए पूरा सैट है तीन कूशन मिल जाएंगे दो यह पर यह तके पूरा कॉम्बिनेशन रखा है तो विजिट जरूर करिए यहां पर यह दो भाई है हमारे बनारस के रहने वाले इनकी तरफ से पूरा स्टॉल लगाए गया है हर एक चीज ऐसा लग रहा है कि खुद देखके तराशी हुई है बनाई हुई है उन्होंने कहा कि यह खुद बना जान बच गई मेरी जान बच गई ना अब यह लेकर जाना तुझे क्योंकि यह तो ठीक है इसके सास अगर तुझे और ज्यादा खुश करना तो यह तो यह डेक्रेशन वाले फ्लावर यह भी ले जा सकता है अब और चाहिए तो तुझे बहार से लेने पड़ेंगे अगर यह चाहिए पूरा का पूरा जब फूल दान चाहिए तो यह तो यहां से ले सकता है यह कितना से लग रहा है ना अब तु क्या गाता है बाकियों को आना चाहिए या नहीं आना चाहिए रेट भी ठीक है आना चाहिए एक बारी विजट करना चाहिए कि शादी आने वाली है तो कहा आना चाहिए? कला के अंदर में राष्टे सिल्क इंडिया की एग्जिबिशन लगी हुए जहाँ पर आपको सब कुछ मल जाएगा कला के अंदर कहाँ पर है? कला के अंदर है आपको जब आप विक्रम चोक से गांधी नगर की तरफ जाते हैं अमर्सिंग क्लब के बिल्कुल अपोजिटा है कला के अंदर तो दू विजिट कला के अंदर जहां पर एग्जिबिशन लगी है राष्टे सिल्क इंडिया है